नमस्कार, Ayurveda Free Health Insurance में आप सभी का स्वागत है। वात रोगों की सीरीज में आज हम जानेंगे Sciatica या Gridhrasi, जो कि neurological और neuro-muscular disorder है और वात से होने वाले 80 प्रकार के रोगों में से एक है। तो चलिए जानते हैं। Sciatica सामान्यतः जो रेडिएटिंग लेग पेन होता है उसको डिस्क्राइब करने के लिए प्रयोग किया जाता है। ये एक मेडिकल टर्म है इस पेन को जो कि लोअर बैक से रेडिएट होते हुए back side of the leg, then पिंडलियों से पांव के आउटर साइड यानी कि आपका जो पैर है उसकी छोटी उंगलियों की तरफ रेडिएट होता है। यह जो लंबो सैक्रल नर्व रूट्स हैं एल फोर टू जो कि हमारे शरीर की सबसे बड़ी नर्व, लार्जेस्ट नर्व और लेग की जो मेन नर्व है सायाटिक नर्व को बनाती है।
S three.
और जो सायाटिक पेन होता है वो इन्हीं के कंप्रेशन और इन्फ्लामेशन के कारण होने वाला पेन होता है। आयुर्वेद में इस रोग को Gridhrasi के नाम से कहा गया है। Gridhrasi एक वात Nanatmaja Vyadhi है जो कि वात दोष के दूषण, खराबी या गड़बड़ी के कारण होता है। Gridhrasi जो है वो Grudhra शब्द से बना है, जिसका लिटरल मीनिंग है Vulture या गिद्ध। तो जो Gridhrasi रोग होता है इसमें पेन जो होता है बहुत सीवियर, persistent और migrating pain होता है और नॉर्मली एक साइड में होता है यानी यूनिलेटरल होता है। तो यदि राइट लेग अफेक्ट होती है तो रोगी अपना पूरा वजन जो है वो लेफ्ट लेग पे बेयर करता है और यदि लेफ्ट लेग में होती है तो वो अपना पूरा वजन राइट लेग पे बेयर करता है। तो इस कारण से उस रोगी का जो स्पेशल गेट बनता है या उसका जो चलने का तरीका होता है या जो उसकी वॉक होती है वो बिल्कुल Vulture वॉक या जो गिद्ध के चलने का तरीका है उससे मिलता है और इसीलिए इसको Gridhrasi नाम दिया गया है। अब जानते हैं कि इस रोग के कॉजेज या कारण क्या हैं। तो यूजुअली मिसअलाइंड वर्टिब्रे या इन्फ्लेम्ड मसल जहां से सियाटिक नर्व पास होती है उनके कारण, प्रोलैप्स डिस्क या आर्थराइटिक कंडीशन के कारण होता है। Very rarely malignancies, osteoarthritic fractures, cauda equina, radiculitis इनके कारण भी मिलता है। आयुर्वेद में यदि Gridhrasi के कारणों की बात करें तो जितनी भी वात Nanatmaja व्याधियां हैं उन, उनके होने वाले कारण जो हैं समानता रखते हैं और उनकी जो विस्तृत चर्चा हमने वात व्याधि और आयुर्वेद इस पर जो वीडियो बनाया है उसमें करी है और उस वीडियो का लिंक जो है आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं। तो अगेन आहार विहार मानसिक कारण किसी भी रोग के लिए जिम्मेदार होते हैं। वात को बढ़ाने वाला कोई भी आहार विहार मानसिक कारण हुआ है तो ये रोग हो सकता है। पर चूंकि हमने पैथोजेनेसिस में वहाँ बात करी कि धातु क्षयजन्य जहाँ पर डिमिनिशन ऑफ टिश्यूज होता है और मार्ग अवरोधजन्य ऑब्स्ट्रक्शन होता है, वहाँ ये पैथोजेनेसिस वात व्याधि की होती है। तो Sciatica में अगर हम देखें तो धातु क्षयजन्य जो है, तो जो सायाटिक नर्व होती है उसकी जो माइलिन शीथ होती है उसमें कहीं ना कहीं डैमेज हो जाता है, जिसे कि डीमाइलिनेटिंग कहते हैं। उसके कारण ये रोग होता है। मार्ग अवरोध जन्य या ऑब्स्ट्रक्शन की बात करें तो जो सायाटिक नर्व है उसका पास होने का जो राउट है उसमें कहीं भी कंप्रेशन हो या किसी भी प्रकार का ऑब्स्ट्रक्शन हो तो Sciatica का पेन होता है। अब जानते हैं कि Sciatica में क्या सिम्टम मिलते हैं या Gridhrasi रोग के क्या लक्षण होते हैं। तो आयुर्वेद में इसका प्रत्यात्म लक्षण बताया है, Sphika पूर्वा Kati पृष्ठ उरु Janu Jangha पदम क्रमात Gridhrasi, यानी कि जो रेडिएटिंग पेन होता है वो लोअर बैक से शुरू होते हुए, लोअर बैक से आते हुए पिंडलियों से और पांव तक, इस क्रम से वो रेडिएट होता है। Normal symptom unilateral leg pain मिलता है, या तो राइट लेग अफेक्ट होती है या लेफ्ट लेग। बहुत रेयर है कि आपकी दोनों लेग में Sciatica का पेन हो। और जो लेग पेन होता है ये लोअर बैक पेन से ज़्यादा सीवियर होता है। पेन रेडिएटिंग या migrating pain होता है जो कि टोज तक या आउटसाइड ऑफ your foot तक जाता है। नंबनेस मिलती है यानी सूनापन पाँव में लगता है और पैरास्थेशिया यानी कि नीडलिंग पेन फील होता है। अब बात करते हैं इसके भेदों की। तो आयुर्वेद में Gridhrasi के दो टाइप बताए गए हैं। पहला बताया गया है Vataj Gridhrasi, उसके जो लक्षण है उसके लिए कहा गया है स्तंभ रुक तोदेर ग्रहणाति स्पंदते मुहु वातात, यानी कि जो Vataj Gridhrasi है उसमें जो प्रत्यात्म लक्षण है कि रेडिएटिंग पेन लोअर बैक से फुट तक जाता है, उसके साथ जो लेग है उसमें स्तंभ यानी जकड़ाहट या स्टिफनेस होती है, रुक यानी कि वहाँ पेन या दर्द होता है, तोद यानी प्रिकलिंग पेन फील होता है, स्पंदते मुहु यानी कि फ्रिक्वेंटली वहाँ पर ट्विचिंग होती रहती है। दूसरा है वात कफज Gridhrasi, इसके लिए कहा है वात कफात तंद्रा गौरव अरोचकान विता, यानी कि इसमें प्रत्यात्म लक्षण मिलेगा, वात वाले जो लक्षण हैं वह भी मिलेंगे, साथ में जो एडिशनल सिम्टम है वो मिलेगा तंद्रा यानी कि लिथार्जी, लिस्टलेसनेस ये मिलता है, गौरव यानी शरीर में भारीपन, हैवीनेस लगती है, अरोचक यानी एनोरेक्सिया या जो भूख है वो नहीं लगती है। अब जानते हैं कि इस रोग का डायग्नोसिस कैसे हो। तो डायग्नोसिस इसका बहुत सिंपल है। जैसे कोई रोगी है उसको आप लिटा दीजिए और पाँव के जो अंगूठे हैं उनको यदि वो बैक साइड यानी मुंह की साइड अगर खींचता है, पुल करता है, तो जो साइटिक नर्व है वो स्ट्रेच होती है और पेन बढ़ जाता है।
दूसरा टेस्ट है जिसे स्ट्रेट लेग रेजिंग टेस्ट कहा जाता है। इसमें रोगी की जो लेग है उसको स्ट्रेट लेग यानी कि नी भी स्ट्रेट है उसको ऊपर उठाने के लिए बोला जाता है। जब वो ऊपर उठाता है तो जो सायटिक नर्व है वो स्ट्रेच होती है, पेन वर्सन हो जाता है, बढ़ जाता है। तो ये दो सिंपल टेस्ट इसके डायग्नोसिस के लिए किए जाते हैं। रोग का डायग्नोसिस हो गया, आप बात करते हैं कि लाइन ऑफ ट्रीटमेंट क्या हो। तो Vatavyadhi एंड Ayurveda वाले जो वीडियो है उसमें हमने विस्तृत चर्चा की है कि क्या लाइन ऑफ ट्रीटमेंट होना चाहिए। वात को तंत्र यंत्र धर कहा गया, यानी कि पूरा जो सिस्टम है हमारे शरीर का, स्पेशली नर्व सिस्टम को डिजीज ठीक करने के लिए वात शमन अति आवश्यक है। और वात शमन के लिए चिकित्सा है वो स्नेहन है, ओलिएशन है। तो उसमें आभ्यंतर स्नेह का प्रयोग और एक्सटर्नल स्नेह का प्रयोग दोनों अच्छे हैं। दूसरा है सडेशन या स्टीम का जो प्रयोग है। तीसरा वहाँ है मृदु संशोधन यानी कि माइल्ड परगेशन या विरेचन। चूँकि बिल्कुल लोअर जो हमारा बॉडी का पार्ट है वो वात दोष का विशेष स्थान होता है, तो वात को शमन करने के लिए स्पेशली जो अपान वात है उसके सही डायरेक्शन के लिए मृदु संशोधन प्रयोग किया जाता है। देन आता है बस्ती या जो मेडिकेटेड एनिमा, जो बस्ती है उसे वात दोष के शमन के लिए सर्वश्रेष्ठ चिकित्सा आयुर्वेद में कहा गया है। देन Gridhrasi Sciatica में सिरावेध या रक्त मोक्षण, वेनेसेक्शन या ब्लड लेटिंग का प्रयोग बताया है। इसके लिए विशेष स्थान बताया है कि नी जॉइंट से चार अंगुल या तीन इंच ऊपर या नीचे वेनेसेक्शन करना चाहिए। देन अग्निकर्म या थर्मल कोटराइजेशन, इसके बारे में भी हमने डिटेल में वीडियो बनाया है, तो उसको अगर आप जानकारी चाहते हैं तो लिंक आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं। तो इसमें जो सायटिक नर्व का रूट है उसमें अग्निकर्म जो शलाका होती है उससे अग्निकर्म किया जाता है और तुरंत इससे रिलीफ भी बहुत मिलता है। Sciatica या Gridhrasi में क्या क्या हर्ब्स यूज की जाती हैं, तो निर्गुंडी, बला, रासना, एरंड, शिग्रु, इनका प्रयोग अच्छा रहता है। आयुर्वेदिक फॉर्मुलेशंस भी अवेलेबल हैं, रासनादि गुट्टिका, रासनादि गुग्गुलु, योगराज गुग्गुलु, कैसोर गुग्गुलु, अजमोदादि वटी, नरसिंह चूर्ण, महारासनादि क्वाथ, इनका प्रयोग अच्छा रहता है। अब जब भी आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट की बात करते हैं तो पथ्य अपथ्य की बात किए बिना ट्रीटमेंट अधूरा रहता है। अगेन मैं कहूँगी कि इसको डिटेल में आप Vatavyadhi और Ayurveda जो वीडियो है वहाँ देखें, पर शॉर्ट में ये है कि जो भी आहार विहार आपकी वात को बढ़ाता है वो Sciatica के पेन को भी बढ़ाता है, जो इसको शमन करता है वो इस पेन को भी कम करता है। अब इस रोग के बारे में एक बहुत महत्वपूर्ण बात जो हमें विशेष रूप से जाननी चाहिए, जितने भी हमने कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट की बात करी है, ज़्यादातर रोगी उनसे ठीक हो जाते हैं, लेकिन फिर भी यदि 12 वीक से ज़्यादा हो गए हैं, तीन महीने से ज़्यादा हो गए हैं और ये दर्द आपको बना हुआ है, तो हमें रेड फ्लैग कंडीशंस को देखना पड़ता है। रेड फ्लैग कंडीशंस क्या है कि वहाँ कोई मैलिग्नेंसीज या कैंसर या कोई ट्यूमर तो नहीं है, कोई ऑस्टियोपोरोटिक फ्रैक्चर नहीं है, रेडिकुलाइटिस या कोडा इक्विना सिंड्रोम नहीं है। तो इनके डायग्नोसिस के लिए हमें सीटी स्कैन, एमआरआई इनकी ज़रूरत पड़ती है। तो तुरंत आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए, उनकी सलाह लेनी चाहिए। इसके अलावा यदि यूरिनरी रिटेंशन यानी कि पेशाब का रुक जाना या डिक्रीज एनल स्फिंक्टर टोन है, यानी कि जो मल है वो अपने आप पास हो जा रहा है, तो ऐसे सिचुएशन में बिना देर किए आपको तुरंत डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। तो अब देखिए, जो भी कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट की हमने बात करी उससे रोग तो ठीक हो जाता है, लेकिन जो ऑक्यूपेशन की वजह से हो रहा है वो रिकर होने के चांसेज होते हैं। ऑक्यूपेशन से मेरा मतलब है जैसे किसी का लंबे खड़े रहने का काम है, टीचर है, नर्सेज हैं, गार्ड्स हैं, या फिर बहुत हैवी लिफ्टिंग का जिनका काम है, कंस्ट्रक्शन साइट पे जो काम करते हैं, ड्राइवर्स हैं जिनको लंबे रूट पे जो गाड़ियां चलाते हैं, टेलर हैं, या फिर इवन ऑफिस में भी जो कलर का कार्य है या जो लंबे टाइम तक एक ही पोजीशन में बैठे रहने का जो भी काम है, उसकी वजह से जो Sciatica का जो पेन है वो रिकर हो सकता है। इसको रोकने के लिए या इसके प्रिवेंशन के लिए कुछ योग आसन या योगा पोजेस बहुत हेल्पफुल होते हैं। तो उसमें पहला है उत्थित हस्त पादंगुष्ठासन, यानी कि extended hand to toe pose, और आप पिक्चर में देख सकते हैं हमें इसी तरह से सपोर्टेड करना है। दूसरा है सुप्त पादंगुष्ठासन वन, यानी कि recline extended toe pose, and third one है सुप्त पादंगुष्ठासन टू या पार्श्व सुप्त पादंगुष्ठासन, एंड फोर्थ वन है इसमें अर्धचंद्रासन या हाफ मून पोज, जिसको आप अगेंस्ट वॉल करना है आपको, और जो बैक लेग या लिफ्टेड लेग है वो चेयर पे या टेबल पे सपोर्टेड होनी चाहिए। और इन पोजेस को आप जो है स्पेशली जो पार्श्व सुप्त पादंगुष्ठासन है आपको उसको दिन में कई बार करना चाहिए। आप खाने से पहले, खाने के बाद भी उसको कर सकते हैं। अब देखिए ये पोजेस कैसे आपकी हेल्प करते हैं। तो जो सायटिक नर्व का एग्जिट पॉइंट है बटक से या कूल्हे से जो वो एग्जिट होती है, तो वहां पर ये डिकम्प्रेशन का काम करते हैं, जिससे कि Sciatica का जो पेन है उसमें रिलीफ मिलता है। आज के वीडियो में दी गई जानकारी आप में से बहुत लोगों के लिए फ़ायदेमंद रहेगी। यदि आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए take good care of yourself because health is wealth.